प्राइम टीवी सच साहस सरोकार भाजपा दिली सरकार पर लगतार हमला वर हो रही है इसी कड़ी में भाजपा के राश्र प्रवक्ता गौरब भाठिया ने प्रेस वारता कर मुख्यमंत्री अर्विन केजविवाल पर जमकर निशाना साधा उन्होंने कहां आमादमी पार्टी का प्रष्टाचार और एक कटर बईमानी बीजेपी उज्जागर हो रही है और ये इस पश्ट हो गया है कि मनीश सोधिया और आमादमी पार्टी के पास जवाब नहीं है इस प्रेस कॉन्फरेंस में हम बहुत बड़ा खुलासा करेंगे मनीश सोधिया कह रहे हैं कि एक संदेश आया है भाजपा का कि मैं कहना चाहता हूँ कि जिनकी सोच इतनी छोटी है उसे भला कोई क्या तोड़ेगा इस खबर पर माईस सदबाद चीत के लिए समधा तो गौरब जुड़ चुके हैं गौरब लगतार गड़बड़ियों को देखते हुए जवाच बैठाई गई है एडियों सीबियाई के जवाच जहां एक तरफ चल रही है काफी हंगाम मचवा रहा है क्या कहेंगे स्वेड़ियों कि अगर आप जलग करेंगे तो परकार और इस तासा ने वो आपको नहीं पूरेगा कि अगर पर किया है कि अगर वे उनके साथ जुड़ जाया है और आप आधे पार्टी को तोड़ जाये तो बीजेटी एडी से जड़े और फिवाच जड़े तमान मामने बतन कर देंगे अलाकि इस्ते कोई पुक्ति उनने नहीं किया है कोई जनादार भी नहीं है कि बीजेटी कोई तरफ लगाता है कि अगर कोई तरह का आरोप लगाता है तो इसका कोई आधार उत्रमान नहीं होता है आंक किसी बात के को समीचा नहीं करते जिस रहाँ से ट्weet करके ये बात कही है आरोप लगा ए बीजेपी पर मनीसी सोधिया ने तो इस आधार पर जाच होगी कि बीजेपी की तरफ से क्या कुछ ऐसा कहा गया है या नहीं कहा गया है क्या BJP में जुड़ना चाहते हैं इस वज़े से ये बात कही जा रही मनिसी सोधिया की तरफ से अपने आपको बचाने के लिए आरोप लगाने के लिए ये बात कही गई है तो यहां पर सुखोड़ियी का बयान जो आया है पी आपको आसे पापके लिए यहीं है पिर्टी के लिए पर अबहुटान कि बात करें रायस्तान कि बात करें विहार की बात करें यह मारास नहीं जया रहा है तो पर नहीं पुषिद्धिर जारा जा रहा है कि अधार जारा जारा है कि इसको लेकर भी किसी तरह का बयाम दिया गया है आमागभी पार्टी की तरफ से कि अधार जार बॉख और हंपकर नीटी में गोटाले की हमाद कि धारस जीनए हृए कि आपकार नियेन कि क्रिए हृए है धिना किसी पर्क्रिया के और एंद्ट कर दिया और गोटाले का रगार तेंग całe Sr cardiac प्रेस वारता करें इस पष्टी करण दे तो इस मामले पे क्या कहेंगे जिस तरह से आरोप लगाये जा रहे हैं और प्रेस ब्रीफिंग करणे की बात कही थी अनुराख ठाकुर ने उसको लेकर क्या रुक कर रही है अमादमी पार्थी इसके विरुद जा रहा है कि इसके जाच हो रहे हैं विपक्ष इसका विरुद कर रहा है पूरा-पूरा इल्जाम सरकार पर लगा रहा है तो क्या लगता है जिस तरह की कारवाई हो रही है से बीजेपी को बड़ा फाइदा मिलेगा दिली में पर लगता है अगर इसके अपने कादान है अपने प्रिमान होता है जब इसके अपने प्रिमान होता है पर लेंदेन होता है और परसर लेंदेन होता है तो पहले वाद करता है कि नहीं प्रिमान होता है अपने पार्द की अपने प्रश्चाव को बाटर की निजारी है जो बिल्कुल बहुत बहुत शुक्री है मैं से अजड़ने के लिए तो हम जानकारी के लिए इस ख़बर पर हम ऐसा समधा तो गोराव शुरबास तो जुड़े थे लखनाव से दिली के जंतर मंतर पर सयुक किसान मोर्चा ने महा पंचायत का एहलान किया है इसे 60 से अधेक संगटनों को बिलाया गया है देश के अलग-अलग राज्यों से किसानों का जथा इसमें श्रामिल होने के लिए राजधानी की तरफ कूच कर रहा है वही कुछ किसानों का शनिवार से ही दिली पहुचने का सिलसला शिरू हो गया है दिली पलस ने इस प्रेदर्शन की इजासत नहीं दी है ऐसे में महा पंचायत के मद्दे नजर पलस ने बॉर्डर पर सुरक्षा बढ़ा दी है मिनाजाच किसी वाहन को राजधानी में प्र दिली के जंतर मंतर पर महा पंचायत का ऐलान किया गया है और अब सिंगो और गाज़ी पूर बॉर्डर पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है क्योंकि जैसे तीन नएक रिशी कानूर के वरोध में दिली के बॉर्डरों को किसानों ने घेल लिया था लंबा प्रेशन चला उसक अबर पर मासा सदबा चिरेली समधाता प्रवीन जोड़ चुके हैं प्रवीन जिस सरहां से किसानों ने ऐलाम किया महा पंचायत का क्या कुछ तैयारिया देखने को मिल रही दिली के बॉर्डर से आपको बता दू इस समय हम उसी बॉर्डर पर मौजूद है जहां पर सुब पर मौजूद है यहां पर पुलिस वाले और सियाई सब के जवान सब लोग यहां पर मौजूद है यहां पर बहराल यह वही जगा है जहां पर इस समय में खड़ा हूँ यही पर ही एक समय पर धरना हुआ था यही परदर्शन हुआ था सभी किसान सयुक्त मोर्चा के लोग यही पर मौजूद थे यही वो जगाती जहां पर पूरी तरह कैसे उसको बैरिकेट कर दिया गया था तस्वीरे आप देख सकते हैं कि यह वो गाजीपूर का बॉर्डर है जहां पर इस लगा हुआ करता था जहां से आज गाड़िया निकल रही है लेकिन वहीं स्थितिया पैदा ना हो पने पाए उसको लेकर खास्तोर पे दिल्ली पुलिस ने बैरिकेटिंग कर दी थी बैरिकेटिंग आप देख सकते हैं वो तस्वीरों में वो है जी हर गाड़ियों को चेक भी किया जो रहा है प्रवीन तो इसको लेकर क्या कुछ दिशा निर्देश दिये गए हैं प्रशासन की तरफ से देखे सिखा में बता दूँ कि धारा 144 दिल्ली के अंदर में लागू हो चुकी है क्योंकि सुबा से ही जिस तरह से इंपूट मिला था दिल्ली पुलिस को कि यहां पर किसान ने तरा राके ठीकेट उनके साथ में और भी लोग यहां पर जुड़कर दिल्ली के तरफ आप लोग अगर सुबा से निकलते हैं अपने डूटी के लिए कहीं न गई तो उस छेतर से होते हुए थोड़ा पहले निकले जिससे कि वहां जाम के सिती ना बन पाएं लेकिन यह दिल्ली पुलिस ने यह एड़ जारी नहीं की थी कि वहां पर बॉर्डर भी सील किये सभी एक गाडियों को चेक किया जा रहा था कि कोई ऐसा आदमी नहीं हो जो वहां पर प्रवेस कर पाए जो किसान नेता या किसान संगठन से जुड़ा हो और खास तोर पे एक बात और बता दू जो गाडियों में इस्टीकर लगे हो थे बिक्यू के जो किसान अंदलन के सम दिल्ली पुलीस भी थी दोनों की तरफ से सरदर्दी का महाँल ना पैता हो जाए इसको लेकर पुलीस काफी अलट दिखाए दी जी प्रवीन अगर बात करें किसानों के तो किसानों के तरफ से क्या कुछ बयान सामने आया है क्योंकि जिस तरह के स्थिती है उनके एंट्री पुस्तक कला में जाना था जहां पर उनको मीटिंग करनी थी वहां बैठना था एक कुछ किसी चीज़ का सिलन्यास था है उद्गाटन था ऐसी खबर सामने निकल कर आई थी लेकिन हाला कि राकेट टिकेट को जाने के लिए अनुमतीन मना नहीं किया है राकेट टिकेट अकेल अंदर पे लोग इकठा हुए थे तो यह अंदोलन काफी लंबे समय तर चला था तो यह रणी थी खास तोर पे पंचायत के समय में क्या बनाई गई थी यह तो अंदर के ही उनके नेता जानते हैं लेकिन कहीं ना कहीं दिल्ली पुलिस अलर्ट हो गई थी सभी परशाशन के हाथ पायर पूल गए थे कि राकें डिकेंद आखिर पूच कर रहे हैं दिल्ली के तरफ तो ऐसा नो महौल पहले जैसा है हैं क्रेट हो सके जी जी बिल्कुल बहुत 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 शुक्रिया हमासा जड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस खबर पे हमाई सद्गाज कुखोंदू धाने में अध्यापक के खिलाफ तहरीर देकर कारिवाई की मांगी है जिसके बाद पलिस ने तुरंत कारिवाई करते हुए अध्यापक को हिरासत में ले लिया जो मायें अपके बच्चे अपका पड़े गए ना तो यह पूछना मुछ हो तनाई लेकामर बता पने एक अचर भूला गई नो तो इसे मर निलो व बच्चे पनने गया एक अचर छोड़ दिया था तो उसमें उव च्चे के मारे हैं क्या नाम है तुछ दुदास्वाब इ जी बच्चे कहाँ है रिपर अभी बच्चा कैसा है अभी अभी नारमन में उसको पॉत प्रभाकर मिश्रा अध्यापक है अध्यापक पताया गया विडियो में कि इस बच्चे की उप्रातुमारा कृता है हमने तथ्काल तथ्यों को संग्याम लेते हैं और आपको निलंबित कर दिया है और जहां सी कावाई शल नहीं है अगर आरोफ कुष्कित हुता है बच्चे की बुरी तरह पिटाई करी गई जिसके बाद अपरीजियनों ने इसकी शुकायत दर्च कराई और अध्यापक को अब हरासत में ले लिया गया है और इस खबर पर हमाइसा जदबाचीत के लिए समधाता रवी रावच जड़ चुके है फोन लाइन पर रवी जिस सरहा से अध्यापक ने बच्चे की विटाई करी थी उसके बाद शिकायत करने के बाद एक्शन लिया गया पुलिस की तरफ से हिरासत में ले लिया गया अब पता देगिए देवरिया जनपत के सलेम पूर्बला के बढ़िया प्राइमरी विज्याले का मामला है जहां एक चार की चातरा की टीचर द्वारा बेरेमी से पिटाई का मामला सामने आया है जहां बच्चे की पिटाई से आक्रोसित परिजन ने कुफंदू ठाने में लेकिन देर साम टीचर के माफी मांगने के बाद अध्यापक चोड़ दिया गया लेकिन जैसे ही इसका विडियो वाइरल हुआ अध्यापक को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया और आगे की करवाई में जूट गई और आपको बता दे की यही है दूसरा मामला देवरिया के परचोटिया प्रात्यमिक बिद्याले में जहां एक साहयक अध्यापक धर्में दियादों ने प्रभाव पर गंभीर आरूप लगाते हो बताया की मेरे साथ गाली गुलोच की गई और आपका अनुमान लगा सकती ह है कि अगर ऐसे ही अध्यापक और परधाना अध्यापक के बीच गाली गुलोच का मामला चलता रहा तो नौनिहाल बच्चों की जीवन भविस के साथ खिलवार किया जा रहा है और ऐसे में बच्चों का जिंदगी भवी से कैसे पार लगेगा जी रभी अगर छात्र की बा चोटिल दिखाई पर रहा है जो बिलकुल बहुत वह शुक्रिया हमाँ से जड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस ख़बर पर हमाँ से समधाता रवीरा वजड़ेति देवारिया से बिलन शेहर में खुर्जा नगर कोतवाली छेत्र के हनुमान टीला के पास कलियोगी बेटे ने संपत्ती के लिए मा के निर्मम भत्या कर दी जड़नकारी के मताबिक हत्यारे बेटे ने मा पर धारदार हत्यार से वार करते हुए चेहरा भी को चल दिया था तुलहाल पुलिस ने आरोपी बेटे को गिरफतार करते हुए शब को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है इसमें उसमों को हिडासत में लेके पूपताज की जाए रहे हैं तुलताज के बाद जो भी इसमें जोसी होता है यह खबर सामने आ रही है इस खबर पर मैंसा सदबाचीत के लिए समदाता विशाल कुमार जुट चुके है बिलंड शेहर से विशाल पूरी चानकारी चाहेंगे विशाल अक्या आरोपी को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है जानकारी के लिए इस खबर पर मैंसा समदाता विशाल कुमार जुट चुड़े थे बुलंड शेहर से चार बजी की चार बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही देश दुनिया के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच